ठीक है, वाटरफॉल मॉडल जो है वो सबसे पुराना मॉडल था, इसको इंक्रीमेंटल मॉडल भी कहते हैं। और प्रोटोटाइपिंग में क्या पढ़ा था, जो एक वर्किंग मॉडल बना लेंगे, मेन सिस्टम का वर्किंग मॉडल, और फिर उसके बाद रियल मॉडल पे वर्क होगा। इसमें दो तरह के हम लोगों ने मॉडल पढ़े थे, एक पढ़ा था हम लोगों ने एक्सप्लोरेटरी और एक पढ़ा था थ्रो अवे। आज हम लोग पढ़ेंगे इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट मॉडल, ये वाला, ठीक है। और इसमें ये वाटरफॉल मॉडल पढ़ा था, ये ओल्डेस्ट मॉडल है, और इसमें phase one, phase two, phase three, इस तरीके से कई सारी फेजेस होती हैं। क्या क्या फेजेस होती हैं, वो फेजेस ये हैं: feasibility study, requirement analysis, design, coding, testing, implementation और मेंटेनेंस, ठीक है। फिर आपने पढ़ा प्रोटोटाइपिंग मॉडल। प्रोटोटाइपिंग मॉडल में इनिशियल रिक्वायरमेंट यहाँ से स्टार्ट होगा, फिर प्रोटोटाइप बनेगा यानी कि वर्किंग मॉडल बनेगा, और अगर यूजर सेटिस्फाइड हो जाता है, क्लाइंट सेटिस्फाइड हो जाता है, तो एक्चुअल डेवलपमेंट स्टार्ट्स here, फिर development, test, maintain and end. ये हमारा था प्रोटोटाइप मॉडल, ठीक है। इसमें प्रोटोटाइप मॉडल में दो हम लोगों ने देखे थे कि प्रोटोटाइप मॉडल क्या होता है, working model created which is not in detail. Detail में नहीं होगा कि ये मान लेते हैं कि पूरा सॉफ्टवेयर है, इसका कोई थोड़ा सा एक मेन फंक्शन बना करके हम मॉडल बना लेंगे और उस पर हम काम करना शुरू कर देंगे, और जब वो सेटिस्फाइड हो जाएंगे तो फिर पूरा मॉडल बनाया जाएगा, एक्चुअल डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा। इसमें दो थे, एक्सप्लोरेटरी और थ्रो अवे। तो एक्सप्लोरेटरी में new technology tools, it includes minimum functionality, और थ्रो अवे में क्या होता है, वर्किंग मॉडल बना लिया, अगर फेल हो जाता है तो फिर से वर्किंग मॉडल बनाएंगे, फिर फेल होता है तो फिर वर्किंग मॉडल बनाएंगे, लेकिन अगर पास हो जाता है तो वो पास वाले को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है और actual development start from scratch, ठीक है। यही हम लोग ने लास्ट क्लास में पढ़ा था। ये समझ में आ गया? लास्ट क्लास हमने एक बार रिपीट भी कर दी है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं, आगे चलते हैं कि आगे और इसमें देखते हैं क्या क्या है। अब आप लोग हेडिंग डालिए Evolutionary Development Model. अब Evolutionary Development Model में Evolutionary Development Model, अब इसमें अगर आपको लास्ट क्लास याद हो तो लास्ट क्लास में हमने आप लोगों को जो बताया था उसमें ये जो चार्ट बनाया था, इवोल्यूशनरी में तीन मॉडल है, इंक्रीमेंटल मॉडल, SpiralModel और विन विन SpiralModel. इसमें पहला है इंक्रीमेंटल मॉडल, ठीक है। तो हम लोग इंक्रीमेंटल मॉडल पढ़ेंगे। यहाँ इंक्रीमेंटल मॉडल फर्स्ट, इंक्रीमेंटल मॉडल। देखो इंक्रीमेंटल का मतलब समझो, इंक्रीमेंट माने क्या होता है, कोई भी चीज बढ़ना। जैसे कोई चीज अगर वन है, इसके बाद टू हो, इसके बाद फोर हो, इसके बाद नाइन हो, इसके बाद फिफ्टीन हो, किसी भी ऑर्डर में, तो ये क्या हो रहा है, ये इंक्रीमेंट, इसको हम इंक्रीमेंट कहते हैं। तो इंक्रीमेंटल मॉडल में क्या होगा कि पहली बार में कोई चीज बन के तैयार होगी, मान लो कुछ बन के तैयार हुआ, कोई प्रोग्राम बन के तैयार हुआ या एक सॉफ्टवेयर तैयार हुआ। दूसरी बार में जब ये सॉफ्टवेयर तैयार होगा तो इसी में क्या होगा, ऐड न्यू फीचर। ये दूसरी बार में हो गया, पहली बार में सॉफ्टवेयर बनाया, दूसरी बार में उसी में और फीचर ऐड कर दिया। फिर ये आया नेक्स्ट इंक्रीमेंट में क्या होगा, और उसमें ऐड हो जाएगा, नेक्स्ट इंक्रीमेंट में और ऐड हो जाएगा। फिर फाइनली यहाँ तक अगर हम पहुंच गए तो ये हमारा फाइनल सॉफ्टवेयर बन गया है यहाँ पर। इसी को हम इंक्रीमेंटल मॉडल कहते हैं। तो इंक्रीमेंटल मॉडल में मेनली क्या होता है कि इसमें जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, रिक्वायरमेंट्स सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स, ठीक है ना, उसको डिवाइड कर दिया जाता है बिल्ड में। बिल्ड मतलब डेवलपमेंट, जैसे बिल्ड वन, बिल्ड टू, बिल्ड थ्री। इसका मतलब देखो ऐसे समझो, मतलब पहली बार कुछ बनेगा, उसमें कुछ फीचर ऐड होंगे तो दूसरा बन जाएगा, बिल्ड टू कहलाएगा, फिर बिल्ड थ्री कहलाएगा। जैसे कोई भी बिल्डिंग का स्ट्रक्चर बनता है, फिर उसके बाद उसमें प्लास्टर होता है, फिर उसके बाद उसमें पुट्टी होता है, फिर उसमें उसके बाद व्हाइट वॉश होता है। तो हर बिल्ड में वो बिल्डिंग निखरती चली जाती है और फाइनली हमारे पास एक बिल्डिंग आ जाती है। तो यहाँ पर इसमें बस इंक्रीमेंटल मॉडल में जो फेजेस होंगी, इसमें भी हर बिल्ड में each and every build follow some phases. अब वो फेजेस क्या होंगी, design, development, testing, implementation. Design, development, टेस्टिंग और इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन देखो एक फेज हमारी ये हो गई, एक फेज डेवलपमेंट हो गई, एक फेज टेस्टिंग हो गई, एक फेज इम्प्लीमेंटेशन हो गई। फिर उसके बाद इसमें कुछ जो बिल्ड टू होगा, इसमें ऐड न्यू फीचर, ये वाला बिल्ड टू में add new feature, add feature. जब ऐड फीचर करेंगे, अब जब बिल्ड टू करेंगे, या आप ऐसे भी कह सकते हैं पहले चक्कर में जो सॉफ्टवेयर बन के आया उसमें कुछ नया फीचर डाला, वो दूसरा चक्कर हो, फिर नया फीचर डाला तो वो तीसरा चक्कर हो गया। इसमें भी फेजेस हमारी सेम रहेंगी, डिजाइन, डेवलपमेंट, टेस्टिंग, इम्प्लीमेंटेशन। इसमें भी फेजेस हमारी सेम रहेंगी, डिजाइन, डेवलपमेंट, टेस्टिंग और इम्प्लीमेंटेशन। तो फाइनल सॉफ्टवेयर हमारा ये बिल्ड थ्री के बाद क्या बन जाएगा यहाँ पर, फाइनल सॉफ्टवेयर। क्लियर हुआ है? तो ये इंक्रीमेंटल हुआ ना, बिल्ड वन, अगर बिल्ड वन को देखें और बिल्ड थ्री को देखें तो सबसे ज्यादा फीचर किसमें होंगे, बिल्ड थ्री में होंगे। ऐसी बिल्ड वन टू थ्री फोर फाइव जितनी भी बिल्ड हो जाए, बिल्ड होने में कोई दिक्कत नहीं है, बिल्ड वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स जितनी भी बिल्ड बने, लेकिन हर बिल्ड में फेजेस फॉलो होंगी, design, development, testing, implementation, design, development, testing, implementation, design, development, testing and implementation. इस तरीके से लास्टली हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, फाइनल सॉफ्टवेयर मिलेगा। अब ये फाइनल सॉफ्टवेयर हो गया, क्लियर है? तो this is your incremental model. दूसरा क्या है हमारा, SpiralModel. अब SpiralModel देख लेते हैं, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन समझ में आ गया? क्लियर है तो हम आगे बताएं। दूसरा क्लियर है, वेरी गुड, ठीक है। दूसरा हेडिंग डालो, SpiralModel. SpiralModel.
ये जो मॉडल होता है it is best for best for high risk project. जो हाई रिस्क प्रोजेक्ट्स होते हैं, ये हाई रिस्क प्रोजेक्ट हम डिसाइड कैसे करेंगे हाई रिस्क प्रोजेक्ट है? देखो कोई भी प्रोजेक्ट हाई रिस्क होगा, जैसे कोई भी, जैसे मान लो कि ये पेन, अब ये पेन जो है हमारे पास है, जैसे मान लो ये पेन है, ये अगर हम ये कहें दो रुपए का पेन है तो हम इसको बहुत ही लापरवाही से रखेंगे, दो रुपए का है, गिर जाएगा टूट जाएगा कोई बात नहीं। लेकिन हम ये कहें कि बीस रुपए का है, थोड़ा संभाल के रखेंगे। हम ये कहें दो सौ रुपए का है तो बहुत ज्यादा संभाल के रखेंगे। हम कहें दो हजार का पेन है तो और ज्यादा संभाल के रखेंगे। तो इसकी ला मतलब इसकी कॉस्टिंग जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे ये जो प्रोडक्ट है इसके टूटने का और संभालने का रिस्क क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो उसी तरीके से कोई भी प्रोजेक्ट में कितना ज्यादा रिस्क है, जैसे हमने यहाँ कहा spiral model is best for high risk project. तो अब देखो हाई रिस्क प्रोजेक्ट कौन सा होगा, जिसमें हमें तीन चीजें, टाइम, कॉस्ट और एफर्ट, ये जितनी मैक्सिमम होती जाएँगी हमारा प्रोजेक्ट जो है वो किस कैटेगरी में आ जाएगा, वो आ जाएगा it comes under the high risk project. तो अगर कोई कहे कि भाई आप हाई रिस्क प्रोजेक्ट को कैसे मेजरमेंट करेंगे कि ये प्रोजेक्ट हाई रिस्क है, तो आपके पास मान लीजिए दस प्रोजेक्ट है, तो जिसमें सबसे ज्यादा, जो सबसे ज्यादा कॉस्ट लगने वाली है, जिसमें सबसे ज्यादा टाइम लगने वाला है, जिसमें सबसे ज्यादा लोग लगने वाले हैं, जिसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली है, जो सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स होगा, वही हमारा हाई रिस्क प्रोजेक्ट होगा। ठीक है, अब हर कंपनी के लिए हाई रिस्क प्रोजेक्ट अलग अलग होते हैं। ठीक, अब SpiralModel की बात करते हैं कि SpiralModel क्या होता है। देखो SpiralModel जो है वो इस तरह से उसमें फेजेस होती हैं फोर, ठीक है, फोर फेजेस होती हैं। इस तरह से आप लोग भी बना लीजिए फोर फेजेस। इसमें होती हैं चार क्वाड्रेंट्स होते हैं, four quadrants, quadrants one, quadrant two, quadrant four, three four, one two three four, ऐसे करके ना। जैसे ये आपका ये क्वाड्रेंट वन हो गया, सॉरी ये हमारा वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, ये हमारे फोर क्वाड्रेंट हो गए। ठीक है ना। अब देखो SpiralModel में जो फेजेस होती हैं, सबसे पहले तो हम यहाँ पर फेज लिख देते हैं सबकी। ठीक है, यहाँ पर हम लिखेंगे डिटरमिन। डिटरमिन का मतलब क्या होता है? निर्धारण करना। Determine objectives, determine objective, alternative, alternative and constraints. इसको लिख लेते हैं फिर समझ लेते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर हम लिख लेंगे आइडेंटिफाई एंड रिजॉल्व, ठीक है। यहाँ पर हम लिखेंगे develop next level, next level product, और यहाँ पे लिखेंगे plan next phase, plan next. इतना लिख लेते हैं पहले, ठीक है। फिर हम एक स्पाइरल बना लेते हैं, एक स्पाइरल बना लिया जाए। देखो स्पाइरल का मतलब होता है कि ऐसा सर्किल जो अपने हर साइकिल में बढ़ता चला जाए, उसी शेप को हम कहते हैं स्पाइरल। कुछ ऐसा। स्पाइरल किसे कहते हैं कि एक सर्किल पकड़िए, जैसे स्प्रिंग है, स्प्रिंग स्पाइरल होती है, उसके एक सर्किल को पकड़िए और बस एक राउंड करिए तो आप, आप आगे बढ़ जाएंगे, फिर दूसरा राउंड करिए आगे बढ़ जाएंगे, फिर तीसरा राउंड आगे, चौथा आगे, लेकिन अगर सर्किल है, सिर्फ सर्किल, सर्किल में क्या होता है, एक पॉइंट को पकड़िए, घूमिए, फिर आप घूम करके वहीं आ जाएंगे, फिर घूम के वहीं आ जाएंगे, तो इट इज नॉट स्पाइरल, ये सर्किल है, ये हमारा सर्किल है, और ये हमारा क्या है, स्पाइरल। स्पाइरल मीन्स किसी भी चीज का इंक्रीमेंट करना, बढ़ना। तो स्प्रिंग में ऐसा ही होता है। तो अब यहाँ पर हम जो आपको बताना चाह रहे हैं वो ये बताना चाह रहे हैं कि अगर आप ध्यान से यहाँ पर अंदर देखेंगे तो आप सिर्फ इतने को देखिए, बस ये इतना, यहाँ से लेकर के यहाँ, इस क्वाड्रेंट में क्या हो रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो रहा है डिटरमाइन, निर्धारण हो रहा है, ऑब्जेक्टिव तय करा जा रहा है, अल्टरनेटिव ढूंढने जा रहे हैं कि ये नहीं तो ये नहीं, ये नहीं तो ये। अल्टरनेटिव का मतलब क्या होता है कि प्रोग्राम, एक प्रोग्रामिंग की टीम है, मान लो वो प्रोग्रामिंग की टीम जो है सॉफ्टवेयर कंपनी की पूरी बीमार पड़ जाती है, जैसे आजकल कोरोना है, खुदा ना खास्ता सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी में काम करने वाली एक टीम है और उसको वो पॉजिटिव हो जाते हैं, तो वो सब फिर क्वारंटीन हो जाएंगे, रेस्ट में चले जाएंगे, तो कंपनी का काम रुक जाएगा। लेकिन कंपनी ने अल्टरनेटिव्स रखे होंगे कि वो टीम जो बीमार हो गई है, जो किसी कारणवश नहीं आ पा रही है कंपनी में, उसकी जगह अब ये टीम बी काम करेगी, तो वो हमारा वही क्या कहलाता है, वही हमारा कहलाता है अल्टरनेटिव्स। और कॉन्स्ट्रेंट्स का मतलब होता है कि जो काम बहुत जरूरी है। जैसे आप अगर एडमिट कार्ड को देखेंगे तो एडमिट कार्ड में जरूरी फील्ड्स क्या होती हैं, आपकी हॉबी लिखा होना, आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखा होना, आपके घर का एड्रेस लिखा होना जरूरी है, या इनरोलमेंट नंबर लिखा होना, एग्जाम की डेट कब है, एग्जाम का सेंटर कहाँ पर है और सब्जेक्ट क्या है, ये कॉन्स्टेंट है। तो कॉन्स्टेंट, ये कांस्टेंट वाला नहीं है, एक होता है कांस्टेंट, एक होता है कांस्टेंट, वो कांस्टेंट होता है स्थिर। यहाँ पे लिखा है कॉन्स्ट्रेंट्स, यहाँ कॉन्स्ट्रेंट्स का मतलब होता है जो चीजें जरूरी हो, बिना उसके ना हो पाए। ठीक, जैसे इंटरनेट आपको चलाना है मोबाइल में तो आपका नेट पैक होना चाहिए, तो वो है उसका कॉन्स्टेंट कि नेट पैक रिचार्ज होगा तभी नेट चलेगा, सिम कार्ड डाल लेने से ही नेट नहीं चलने लगेगा। कॉन्स्टेंट उसका क्या है नेट चलाने के लिए कि उसमें नेट पैक होना चाहिए, जो जो जरूरी है, आवश्यक चीज है। तो इस पहले वाले में यानी कि यहाँ पर ये जो ये छोटी लाइन है, फिर इससे देखिए इससे ये थोड़ा सा बड़ा हो गया, यानी कि हमने एक बार एक बार डिटरमिन करा, ऑब्जेक्टिव देखा, अल्टरनेटिव देखा, कांस्टेंट देखा, फिर दूसरी बार पहली वाली लाइन से दूसरी वाली लाइन बड़ी है और तीसरी वाली लाइन और बड़ी हो गई, यानी कि थोड़ा सा उसमें और हम इजाफा हो गया। और फिर देखिए चौथी लाइन में और बड़े हो गए और पांचवी लाइन में और बड़े हो गए, तो ये देखिए लाइन बढ़ती ही जा रही है, यानी कि हमारे डिटरमिन्स भी बढ़ते जा रहे हैं, ऑब्जेक्टिव भी हमारे क्लियर होते जा रहे हैं, अल्टरनेटिव भी क्लियर हो जा, होते जा रहे हैं और कांस्टेंट भी होते हैं। हर तरफ ये ऐसे ही काम कर रहे हैं, यानी कि पहले वाले साइकिल में इसने डिटरमिन करा, ऑब्जेक्टिव निकाला, फिर दूसरा यहाँ पर करा इसने आइडेंटिफाई एंड रिजॉल्व करा, ये रिजॉल्व है, आर ई एस ओ एल या एल वी ई है, रिजॉल्व, ये स्पेलिंग सही से लिख देते हैं यहाँ पर।
रिजॉल्व। ठीक है, तो ये पहला साइकिल यहाँ तक आया। अब पहले साइकिल में, पहला साइकिल छोटा है यानी कि यहाँ थोड़ा थोड़ा सारा काम हो गया, एक बार फिर रिपीट होगा, फिर से डिटरमिन ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करा जाएगा, अल्टरनेटिव और कांस्टेंट, और फिर उसके बाद आइडेंटिफाई एंड रिजॉल्व, और फिर उसके बाद डेवलपमेंट नेक्स्ट लेवल प्रोडक्ट, और फिर प्लान नेक्स्ट फेज। फिर ऐसे करते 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 ये हमारा SpiralModel. क्योंकि SpiralModel में ये रिपीट रिपीट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि प्रोजेक्ट क्या है, प्रोजेक्ट हमारा हाई रिस्क है, तो हाई रिस्क प्रोजेक्ट में ये करना जरूरी होता है। तो इसमें क्या कर रहा है, एवरी स्पाइरल, यहां पर हम लिखेंगे every spiral refine our project. Refine का मतलब और अच्छा बना देना, refine our project in every cycle, in every cycle risk reduces. Risk क्या होगा, रिड्यूस होगा, ठीक है, रिस्क रिड्यूस होगा। तो ये हमारा हो गया SpiralModel. इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन है, समझ में आया, क्लियर है तो हम नेक्स्ट बताएं। क्लियर है? बस सिर्फ रोहित को क्लियर है और बाकी को क्लियर नहीं है। बाकी को क्या कंफ्यूजन है बताओ, अगर आपको कंफ्यूजन हो तो आप पूछिए। अच्छा क्लियर है, हाँ तो सब लोग लिख लिख के टाइप करके भेजो। शाबाश, वेरी गुड विकास, अशोक, आलोक, शुभम। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग डालो। नेक्स्ट देखो कौन सा है, ये देखो, ये ये स्पाइरल हो गया, विन विन SpiralModel. इसमें है कुछ नहीं, ये बहुत छोटा सा मॉडल है, बस इसमें क्या करा जाता है बताते हैं।
Win win spiral model है तो ये SpiralModel ही सब वैसे ही बनेगा जैसे उसमें बना था वैसे आप इसमें भी बना लीजिए, ठीक है। देखो इसमें होता क्या है विन विन मॉडल में, विन विन मॉडल, ये जो विन और विन लिखा है, ये विन लिखा हुआ है विक्ट्री से रिलेटेड, जैसे कोई जो आदमी जीत जाता है तो उसको कहते हैं विक्ट्री, ठीक। तो SpiralModel तो सेम रहेगा जैसे आपका उसमें है वैसे ही इसमें भी रहेगा, ये भी SpiralModel वैसे ही रहेगा कुछ ऐसा, और इसमें भी वैसे ही ऐसे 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 ऐसे, ऐसे ये सब, ठीक है। बाकी फेजेस भी उसी तरीके से रहेंगी। हम्म? इसमें बस करा ये जाएगा कि जो आपकी फेजेस हैं, जैसे यहाँ पर हमने एक लाइन खींच दी ऐसे करके, तो अब यहाँ पर ये वाला पोर्शन कुछ डिफरेंट हो गया, ये डिफरेंट हो गया, ठीक है। ऐसे ही अगर हम एक लाइन यहाँ से खींच दें, ये ऐसे करके खींच दें, यूं करके खींच दें, ऐसे अगर हम खींच देते हैं तो ये इतना पोर्शन हमें अलग दिख रहा है, इतना हमें अलग दिख रहा है, इतना हमें अलग दिख रहा है, ये सब देखो अलग अलग पोर्शन हो गए, ठीक। अब इसमें क्या है कि विन विन क्यों कहा गया इसको, कि जो डेवलपमेंट टीम है, development team negotiate, negotiate with stake holder. Stake holder का मतलब होता है क्लाइंट, क्लाइंट को हम स्टेक होल्डर भी कहते हैं, जो जिसका फायदा उठाएगा, जो फाइनली फायदा उठाएगा, यानी कि एंड यूजर। तो टीम जो है नेगोशिएट करेगी स्टेक होल्डर से। क्या नेगोशिएट करेगी कि जैसे मान लीजिए कि क्लाइंट ने कहा, क्लाइंट ने कहा कि हमें पेमेंट मेथड, जो पेमेंट मेथड है, मान लो कोई सॉफ्टवेयर बनवा रहा है क्लाइंट, उसने कहा हम जो पेमेंट मेथड यूज करना चाह रहे हैं वो यूज करना चाह रहे हैं गूगल पे।
ठीक, ये क्लाइंट कह रहा है। अब जो डेवलपर है ये ये क्या करेगा, डेवलपर कह रहा है, डेवलपर नेगोशिएट करेगा किससे, स्टेक होल्डर से, यानी कि क्लाइंट से। स्टेक होल्डर को क्लाइंट भी आप कह लीजिए, नहीं कंफ्यूज होंगे कि स्टेक होल्डर क्या चीज आ गया। क्लाइंट से कहेगा कि ऐसा है कि हम गूगल पे नहीं, आप पेटीएम से पेमेंट करिए, पेटीएम पेमेंट मेथड यूज करिए। इसके लिए जो डेवलपमेंट टीम है ये अपनी एक छोटी सी टीम क्लाइंट को भेज देगी, जो क्लाइंट को क्या करने जाएगी, क्लाइंट को समझाने जाएगी, यानी कि क्लाइंट को सेटिस्फाइड करेगी कि why you use Paytm, satisfied करेगी। और जब तक क्लाइंट सेटिस्फाइड नहीं हो जाता है, अच्छा ये किसी भी फेज में हो सकता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये जो फेज है, ये वाली, ये इस फेज में, इस फेज में कोई प्रॉब्लम होती है तो जो डेवलपर्स हैं वो क्लाइंट को समझा सकते हैं कि भाई देखिए ऐसा है कि आप इस चीज के लिए, जैसे मान लीजिए ये फेज नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट, ठीक। तो क्लाइंट ने, डेवलपर ने कहा कि फोर में, फोर में जो प्रॉब्लम हो रही है इससे क्लाइंट से बात करते हैं, क्लाइंट को नेगोशिएट करते हैं कि आप ऐसा ना करके ऐसा कर लीजिए, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि जो डेवलपमेंट टीम होती है और क्लाइंट होते हैं, इसमें चूंकि बाइलेटरल रिलेशन होता है तो एक दूसरे को समझाते हैं कि ये काम अगर ऐसे कर लिया जाए या ये काम ऐसे कर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा होगा। तो इसमें जब सेटिस्फाई, जब टीम की बात मान ली जाती है तो इसीलिए इसको विन विन SpiralModel कहते हैं कि इसमें डेवलपमेंट टीम समझाने में जीत जाती है कि वो क्लाइंट को समझा ले जाती है। देखो अगर क्लाइंट को नहीं समझा पाए तब तो ये विन विन SpiralModel नहीं होगा, इसमें ये लॉस कर जाएगा, तब ये SpiralModel से ही वो बना देगा। भाई क्लाइंट को उसने समझाया कि आप गूगल पे मेथड ना यूज करिए, पेटीएम यूज करिए, और पेटीएम के ये फायदे हैं, ये फायदे हैं, ये फायदे हैं, ये फायदे हैं, ये। लास्ट में क्लाइंट ने कहा ठीक है समझ गए, लेकिन हम गूगल पे ही यूज करेंगे। तो यहाँ पर तो ये विन विन नहीं हुआ, तो लॉस लॉस हो गया ना, लूज कर गए ये लोग। तो यहाँ पर बस यही है कि विन विन में सिर्फ एक नेगोशिएशन यानी कि एक डिस्कशन और जुड़ जाता है, मॉडल वही रहता है कि हम हर फेज पर अगर कोई प्रॉब्लम अराइज होती है तो क्या उस प्रॉब्लम के को रिजॉल्व करने के लिए हम क्लाइंट से भी बात कर सकते हैं, क्या क्लाइंट से भी कुछ नेगोशिएट या डिस्कशन कर सकते हैं और अपनी बात मनवा ले, और अगर अपनी बात मनवा ली तो वो विन विन हो जाता है, इसीलिए ये विन विन कहलाता है। इसमें कोई कंफ्यूजन है किसी को विन विन मॉडल में? Any confusion?
अच्छा कंफ्यूजन नहीं है, सही है, क्लियर है, ओके। अब देखो यहाँ पर जो हमने इससे पहले वाला एक बताया था जिसमें ये मॉडल था इंक्रीमेंटल मॉडल, अब ये तीनों हो गए, देखो इंक्रीमेंटल हो गया, ये स्पाइरल हो गया, और ये हमारा हो गया विन विन मॉडल। ये तीनों किसके मॉडल थे? देखो यहाँ पर फिर से इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट मॉडल में तीन मॉडल थे, इंक्रीमेंट, स्पाइरल और विन विन। अब इंक्रीमेंटल में एक और मॉडल यूज होता है रैड। बस अब रैड देख लेते हैं तो ये वाला पोर्शन हमारा एंड हो जाएगा। फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में आइटरेटिव एनहांसमेंट पढ़ेंगे, या अगर टाइम रहा तो इसी में पढ़ लेंगे, ठीक है। सीक्वेंस मतलब समझ लो कि हम लोग क्या चीज पढ़ रहे हैं। रैड मॉडल, रैड, ठीक है, ये इसी में आ रहा है इनके, यहाँ से फिर से ये चार्ट देख लो, ये देखो इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट मॉडल में तीन मॉडल थे, इंक्रीमेंटल मॉडल, स्पाइरल और विन विन। इंक्रीमेंटल का एक सब मॉडल है रैड, मतलब ये मॉडल भी यूज करा जाता है, लेकिन वो इंक्रीमेंटल में ही आता है, उसका नेचर जो है वो इंक्रीमेंटल टाइप का ही रहता है, build one, build two, build three, इस टाइप का ही वो रहता है, ठीक है, रैड मॉडल। अब ये होता कैसे है ये अब आप समझिए इसको, देखिए उसमें होता क्या है कि रैड मॉडल में इसका फुल फॉर्म है rapid application development, rapid application, rapid application development, ठीक है, यूज फॉर स्मॉल प्रोजेक्ट, छोटे प्रोजेक्ट्स के लिए यूज होता है ये, और सिंप्लेक्स प्रोजेक्ट के लिए होता है। सिंप्लेक्स प्रोजेक्ट कौन से होते हैं? In which Complexity is low. Complexity मतलब होता है जटिलता। जैसे हाईवे है तो हाईवे एक, एक हाईवे होता है सीधा सीधा हाईवे होता है, एक होता है पहाड़ का हाईवे। तो पहाड़ का जो हाईवे होता है वो कॉम्प्लेक्सिटी से भरा हुआ होता है, और जो सीधे सीधे हाईवे होते हैं जैसे हम लोग के यहाँ प्लेन्स में जो हाईवेज हैं, ये सब में कॉम्प्लेक्सिटी लो होती है, होती है कॉम्प्लेक्सिटी, जटिलता होती है लेकिन लो होती है। तो उसी को हम यहाँ पे कह रहे हैं, ठीक है। इसमें होता क्या है, इसमें जो फेजेस हैं, फेजेस को हम लोग लिख लेंगे। बिजनेस, बिजनेस मॉडलिंग, ठीक है, डेटा मॉडलिंग, बिजनेस मॉडलिंग और data modelling, process modelling, application generation, process modelling और एप्लीकेशन जनरेशन। इसको आप लोग बना लीजिए। ये फेजेस हैं, दीज आर द फेजेस, ठीक है। और ये जो फेजेस हैं, these phases follow one after another, यानी सबसे जो पहली फेज होगी वो हमारी बिजनेस मॉडलिंग, फिर डेटा मॉडलिंग, फिर प्रोसेस मॉडलिंग और फिर एप्लीकेशन जनरेशन। ये होता क्या है ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे, अभी आप phase one, phase two, phase three समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि टाइम कम है तो हम लोग बिजनेस मॉडलिंग किसे कहते हैं, डेटा मॉडलिंग किसे कहते हैं, प्रोसेस मॉडलिंग और एप्लीकेशन जनरेशन किसे कहते हैं, ये बाद में डिस्कस करेंगे। अभी आप समझ लीजिए कि रैड मॉडल हैविंग फोर फेजेस, ठीक, phase one, phase two, phase three, phase four, बस ये आप समझिए। तो ये हमारा फेज वन है, this is phase two, this is phase three, this is phase four. तो होता क्या है कि एक टीम।
इसमें प्रोजेक्ट को डिवाइड कर दिया, टीम ए, फिर इसी तरीके से टीम बी और इसी तरीके से टीम सी, ये तीन टीम्स लग जाएंगी और तीनों टीम का काम यही रहेगा, phase one, phase two, phase three, phase four. इसका भी काम यही रहेगा, phase one, phase two, phase three और फेज फोर, इनका यही काम रहेगा। और एक लास्ट में और है टेस्टिंग एंड टर्नओवर, लास्ट में टेस्टिंग भी है, यहाँ पर लास्ट में आप लिख लीजिएगा टेस्टिंग, तो वो सब में इंक्लूड हो जाएगी। इसके बाद टेस्टिंग हो जाएगी फाइव, फेज फाइव, तो यहाँ पर भी फेज फाइव हो जाएगा और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा फेज फाइव, ठीक है, phase five, phase five testing. तो रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट में क्या होगा, जैसे कोई काम बहुत तेज करना हो तो क्या कर लेते हैं, काम को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, ठीक है, वर्क को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। जैसे मान लीजिए कि ये हमारा, आ, अभी हम लोग पास दो मिनट बचा हुआ है, दो मिनट, मान लीजिए कि ये हमारा प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये प्रोजेक्ट है, दिस इज प्रोजेक्ट, ठीक है, कोई भी प्रोजेक्ट। अब इस प्रोजेक्ट को क्या करा गया, इस प्रोजेक्ट को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, ठीक है ना। एक पार्ट ये है, दूसरा पार्ट ये है और तीसरा पार्ट ये है, ये तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, ठीक है ना। और क्या करा गया, अब काम जल्दी करना है तो छोटे छोटे काम, बड़े काम को छोटे छोटे काम में डिवाइड कर देंगे तो काम हमारा जल्दी हो जाता है। तो हमने कहा ऐसा है कि ये वाला काम जो है वो टीम ए करेगी, ये वाला काम टीम बी करेगा और ये वाला जो काम है वो टीम सी करेगा, ठीक। और टीम ए जब करेगा तो फेजेस क्या फॉलो होंगी, business modelling, data modelling, process modelling, application generation, testing, ठीक है। Phase one, phase two, phase three, phase four, phase five, यानी कि इसमें रेड एप्लीकेशन डेवलपमेंट में जो फेजेस फॉलो होंगी वो कितनी फेज फॉलो होंगी, फाइव फेजेस, और सारे साइमल्टेनियसली काम करेंगे एक साथ। यानी कि अगर अब ये, अरे खत्म होने वाली है, खत्म हो गई, एक मिनट। जैसे इसने अगर जनवरी में शुरू करा है तो ये भी जनवरी में काम करेगा, ये भी जनवरी में काम करेगा और ये भी जनवरी में काम करेगा, और सब लोग एक साथ फिनिश करेंगे तो काम तेजी से हो जाएगा। बाकी इन फेजेस में जो जो चीजें हैं वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। समझ में आ गया? इसको समझाएंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में जो फेजेस हैं, ठीक है। चलो दैट्स इट।